नमस्का दोस्तों मैं वैवो आपका Horizon Academy स्वागत करता हूँ आपका Direct Second Year का Cap Round First का Allotment लग चुका है तो उसके लिए आपको क्या करना है जब लॉग इन करोगे लॉग इन करने के बाद यहाँ पे Provision Allotment जो है वहाँ पे क्लिक करना है यहाँ पे अभी एक नया टाब है जो Seat Acceptance सका है वहाँ पे दिख रहा है Seat Acceptance for Allotted Seat उसके उपर क्लिक करने के बाद आप नीचे यहाँ पे आओगे तो आपको क्या दिखेगा यहाँ पे Candidate Self-ERC for Data and Document Verification अभी यहाँ पे क्या करना है मालू में कि आपको अपने जो आपको क्या करना है पेमेंट करना है अगर आपको बेटरमेंट के लिए भी जाना है तो आपको क्या करना है यहाँ पे बेटरमेंट का documents है वो आपको क्या करना है यहाँ पर अगर आपके EWS से तो इसको S करना है SSA maths के अगर maths 72 है तो इसको S बोलना है ऐसे सब करके आपको क्या करना है verify करके अगले step पर आपको जाना है ठीक है proceed to next बोलना है यहाँ पर आपको जो first step complete होने के बाद यह आपको second step पर जाना है आप डिरेक्टली second step पर नहीं जा सकते हैं अगर second step पर जाओगे तो यहर दिखाएगा step first complete कीजिए step first complete होने के बाद आप acceptance पर जाएए आपको अगर freeze करना है तो freeze के जिए betterment करना है तो betterment कर सकते हो आप और finally आपको 1000 उपे बरना है मैं और एक वीडियो बनाऊंगा आपको college को जाते हैं समय कौन-कौन से लेके जाना है अगर आप cash लेके जा रहे हो तो cash मत लेके जाए यह सारा डीटेल एक वीडियो बनाने वाला हो अगर मेरे चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए like कीजिए share कीजिए थैंक्यू